तो गाइस रॉ की स्टार्टिंग हमें लिव मॉर्गन के सेगमेंट के साथ देखने को मिलती है। लिव मॉर्गन कहती है कि मैंने रिया रिप्ले से women's world championship Judgment Day और डोमिनिक मिस्टीरियो को भी छीन लिया है। तभी रिया रिप्ली बीच में आ जाती हैं। रिया रिप्ली कहते हैं कि मुझे भी डोमिनिक मिस्टीरियो के साथ रहने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस, इस पर लिव मॉर्गन कहते हैं कि अगर आपने डेमियन प्रिस्ट की तरह डोमिनिक मिस्टीरियो पर भी ध्यान दिया होता तो आज वो दोनों अलग नहीं होते। इसके बाद लिव मॉर्गन रिया रिप्ली को एक बार फिर से हराने की बात कहती है। इस पर रिया रिप्ली कहती है कि वो बैड ब्लड में मैच लड़ने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। इसके बाद रिया रिप्ली कहते हैं कि तुमने डोमिनिक मिस्टीरियो की हेल्प से टाइटल जीता था, इसलिए बैड ब्लड में विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप मैच में डोमिनिक मिस्टीरियो को रिंग के ऊपर शॉक केज में लॉक करने का डिसीज़न लिया गया है। इसके बाद रिया मॉर्गन को हेडबट लगाकर वहाँ से चली जाती हैं। जिसके बाद गाइस हमें सेमी जेन वर्सेस लुडविन काइजर के बीच मैच देखने को मिलता है। मैच के एंड में सेमी जेन ने काइजर के मूव को काउंटर करके उन्हें जर्मन सुप्लेक्स दे दिया। इसके बाद सेमी जेन काइजर को हेलवा किक देकर पिन करके इस मैच को जीत लेते हैं, लेकिन इसके बाद भी गुंथर सेमी जेन के चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करते। जिसके बाद गाइस हमें ड्रैगन ली वर्सेस कार्लिटो के बीच मैच देखने को मिलता है। मैच के एंड में ड्रैगन ली ने कार्लिटो को ऑपरेशन ड्रैगन देकर पिन करके इस मैच को जीत लिया। ब्रॉन्सन रीड द मिज के अगेंस्ट मैच के लिए एंट्री करते हैं, लेकिन तभी ब्रॉन स्ट्रोमन आकर उन पर अटैक कर देते हैं, लेकिन इससे मिज गुस्सा हो जाते हैं और वो ब्रॉन के साथ बहस करने लगते हैं। लेकिन तभी ब्रॉन्सन रीड उन दोनों पर ही ड्राइव लगा देते हैं। के बाद इनके बीच ब्रोल स्टार्ट ही रहती है। सिक्योरिटी गार्ड इन्हें रोकने का ट्राई करते हैं, लेकिन ब्रॉन स्ट्रोमन सिक्योरिटी गार्ड्स को भी पावर स्लैम दे देते हैं। जिसके बाद गाइस हमें ड्रू मैकेंटायर का सेगमेंट देखने को मिलता है। ड्रू मैकेंटायर बताते हैं कि हेलिना सेल में वो सीएम पंक की हालत बहुत ज्यादा खराब करने वाले हैं। मैकेंटायर कहते हैं कि मैं इस मैच को नहीं लड़ना चाहता और मेरी फैमिली भी इस मैच के अगेंस्ट ही है, लेकिन फिर भी मैं इस मैच को जरूर लड़ूंगा और सीएम पंक को पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर दूंगा। इसके बाद गाइस हमें डैमेज कंट्रोल वर्सेस अनहोली के बीच मैच देखने को मिलता है। इसके एंड में कायरी सेन रिंग साइड पर एल्बा फायर को इंसेन एल्बो मूव देती हैं, तो स्काई आइला ड्रोन को ओवर द मूनसॉल्ट देकर पिन करके इस मैच को जीत लेती हैं। जिसके बाद गाइस हमें New Day versus American Made के बीच मैच देखने को मिलता है। मैच में अमेरिकन मेड बहुत ज्यादा चीटिंग करते हैं और मैच के एंड में अमेरिकन मेड ने जेवियर को बूट्स बॉम्ब लगाकर पिन करके इस मैच को जीत लिया। जिसके बाद मेन इवेंट में गाइस हमें ब्रॉन ब्रेकर वर्सेस jayuso के बीच मैच देखने को मिलता है। ब्रेकर मेन इवेंट में jayuso के अगेंस्ट अपने टाइटल को डिफेंड करते हैं। के एंड में jayuso रिंग साइड पर बेकर को सुपर किक देकर उन्हें स्पेयर लगाते हैं। इसके बाद jayuso ब्रॉन ब्रेकर को बैरिकेड पर स्पेयर भी लगाते हैं। इसके बाद jayuso ब्रॉन ब्रेकर को टॉप रोप से स्प्लैश लगाकर पिन करके इस मैच को जीत लेते हैं। आज का रो का एपिसोड यहीं तक का था। I hope कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। अब हम मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।